अंगद को खाना तो साहिबा खिला ही दी ऑफिस में, और इतना ही नहीं, साहिबा अंगद का फोटो तक खींचती है ताकि उसके पास प्रूफ रहे सबको भेजने के लिए कि सबका लाडला अंगद भूखा नहीं रहा। पर अब जो दारजी कहने जा रहे हैं अंगद को, क्या उसे अमल करेगा अंगद? क्योंकि अब दारजी अंगद से कहते हैं कि अब साहिबा स्टोर रूम में नहीं बल्कि अब उसके रूम में रहेगी, क्योंकि झूठ के ऊपर से तो पर्दा हट गया है और जिन चीज़ों के लिए साहिबा को हर किसी ने जलील किया और उसे अभी तक घर की बहू होने का भी दर्जा नहीं दिया गया, अब उसे अंगद को पूरा करना है और अपनी बीवी को अपने रूम में ही रखना है। और जहां मनवीर को तो कुछ नहीं कहना है, अब कुछ नहीं कहती साहिबा के खिलाफ। पर साहिबा है कहाँ? वो अपने रूम में ज्वेलरी के नए डिजाइन्स बना रही है, जिसका चैलेंज वो खुद उठाई है ब्रार ऑफिस में। और अब अंगद पहुंचता है साहिबा के कमरे में और उसे बड़े ही रूखेपन से बोलता है कि वो अपना सामान पैक कर ले क्योंकि उसे वहां से जाना है। और जहां अब साहिबा को ये लगता है कि अंगद उसे अपने मायके वापस जाने के लिए बोल रहा है, अब वो ये बोलती है कि अब की बार वो वापस नहीं आएगी कभी भी। वहीं अब अंगद उसे बोलता है कि दारजी ने आदेश दिए हैं कि साहिबा अंगद के रूम में ही एक पत्नी की तरह रहेगी। और ये बात सुन साहिबा एकदम से चौंक जाती है कि ऐसा कैसे हो सकता है, क्योंकि जहां रिश्ता ही नहीं वहां कैसे एक साथ रह सकेंगे दोनों। पर अब अंगद बोलता है कि अगर वो नहीं चलेगी तो वो खुद वहां शिफ्ट कर लेगा उसके स्टोर रूम में। और अब साहिबा एकदम से अपना सारा आर्ट का सामान उठाकर चले जाती है अंगद के सामने से और जाती है गार्डन में ज्वेलरी के डिजाइन्स बनाने। पर बनाते बनाते डिज़ाइन का नाम याद करती है जिसको उसने मेरी बेटी का नाम दिया है, और बड़ी इमोशनल हो जाती है और फ़ोन लगाती है अपने बाबा को और दिखाती है अपनी डिज़ाइंस और बोलती है कि कोई भी काम शुरू करने से पहले वो अपने पिता से हमेशा सलाह ली है। तो बोलती है कि अब उनका आशीर्वाद चाहिए ताकि ये सारे डिज़ाइंस पास हो जाएं जो वो बनाकर देगी। और दोनों अजीत और संतोष फूले नहीं समाते साहिबा की बातों से। पर अब साहिबा के स्टोर रूम में ताला लगा हुआ देखता है अंगद और चौंक जाता है कि आखिर साहिबा गई तो कहाँ। पर इधर दारजी साहिबा को अब ब्रार बिजनेस में दखल अंदाजी ना करने की आदेश दे रहे हैं और घर में रहकर घर की बहू बनकर रहने की सलाह देते हैं। पर क्या साहिबा दारजी का ये फैसला को मानेगी, क्योंकि दाव पे लगा है 100 करोड़ और ब्रार बिजनेस के आए दिन शेयर्स गिरते जा रहे हैं। तो क्या दारजी को कहीं डर तो नहीं सता रहा कि कहीं साहिबा अंगद से एक कदम आगे बढ़ा लेगी और मार्केट में ये फैल जाएगा कि साहिबा ने ही गिरते एम्पायर को संभाला, ना कि अंगद ने। क्योंकि दारजी आज तक जो भी फैसला लिए हैं वो परिवार के हित में तो होता ही है, पर तब तक नहीं जब तक दारजी को उसमें अपनी भी कोई फायदा नहीं दिखती। क्योंकि जिस दिन अंगद की शादी हुई थी छल से ही सही साहिबा के साथ, उस दिन भी अंगद को यही मशवरा दिए थे दारजी कि अगर अंगद एक गरीब लड़की से इस वक्त शादी कर लेता है तो ब्रार की पहचान को एक नई मुकाम मिलेगी और लोग बोलेंगे कि ब्रार परिवार लोगों के दिल देखते हैं, अमीरी गरीबी नहीं। तो क्या आप साहिबा के हाथ में डोर देना नहीं चाहते दारजी ब्रार बिजनेस की, ताकि उनके पोते के नाम के आगे कहीं साहिबा का नाम तो नहीं आ जाएगा? देखते रहिए दारजी के लिए फैसले का आखिर क्या होता है साहिबा और अंगद के जीवन में। तो देखना ना भूलिएगा Teri Meri Doriyan की आगे की अपडेट्स यहीं पर।